नमस्ते विद्यार्थियों, डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज हम छठी कक्षा के हिंदी विषय के दूसरे अध्याय, जिसका नाम है हार की जीत, तो हम आज इस कहानी की शुरुआत करेंगे। और बच्चों, आपके समक्ष स्क्रीन पे आप देख सकते हैं, कहानी का शीर्षक है हार की जीत। हार की जीत कहानी जो है वो सुदर्शन जी के द्वारा लिखी गई है। इस कहानी में तीन पात्र हैं, एक है बाबा भारती, दूसरा है खड़क सिंह डाकू और तीसरा सुल्तान नाम का एक घोड़ा। डाकू खड़क सिंह से उस इलाके के लोग थर थर कांपते थे, पर कहते हैं ना कि इंसान दिल से उतना बुरा नहीं होता, परिस्थितियां इंसान में बुराइयां पैदा कर देती हैं, हालात इंसान को बुरा बना देती है। खड़क सिंह कहने को तो डाकू था और लोगों की नज़रों में बुरा था, लेकिन असल में अपने अंदर एक कोमल दिल भी रखता था। बाबा भारती के द्वारा कही गई बात के चलते उसके अंदर छुपा सच्चा मानव जाग गया और उसने छीना हुआ घोड़ा पुनः बाबा भारती को वापस कर दिया। तो चलिए हम इस कहानी को अच्छी तरह से समझने का प्रयास करते हैं इस YouTube video के माध्यम से। कथा का नाम हार की जीत आप जानते हैं बच्चों, और यह कहानी भलाई की बुराई पर जीत की कहानी है। एक बुरे आदमी के हृदय में भी अच्छाई छिपी रहती है, जो प्रेरणा पाकर उसका हृदय परिवर्तन कर देती है। तो बच्चों, सबसे पहले हम लोग इस कहानी के कथाकार सुदर्शन जी, जिनका मूल नाम पंडित बद्रीनाथ भट्ट था, उनके बारे में जानते हैं। पंडित बद्रीनाथ भट्ट जी हिंदी और उर्दू के प्रसिद्ध साहित्यकार थे। उनका जन्म अठारह सौ छियानवे ईस्वी में अविभाजित भारत के सियालकोट यानी कि वर्तमान पाकिस्तान में हुआ था। इनकी मृत्यु उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में भारत में हुई। इनकी प्रमुख रचनाएं हैं हार की जीत, सच का सौदा, साइकिल की सवारी, पत्थरों का सौदागर इत्यादि। तो बच्चों चलिए हम लोग सीधे सीधे कहानी पे आ जाते हैं। माँ को अपने बेटे और किसान को अपने लहलहाते खेत देखकर जो आनंद आता है, वही आनंद बाबा भारती को अपना घोड़ा देखकर आता था।
बच्चों, आप समझ सकते हैं कि एक बाबा भारती जी हैं जो कि वैसे तो साधु संन्यासी हैं, और लेकिन ऐसा है कि उनके पास एक घोड़ा है और उस घोड़े की वो बहुत सेवा करते हैं। और जैसे कि एक किसान अपने लहलहाते खेत को देखकर आनंदित होता है, खुशी होता है, खुश होता है, एक माँ अपने बेटे को देखकर खुश होती है, उसी प्रकार बाबा भारती अपने घोड़े को देखकर खुश होते हैं। भगवत भजन से जो समय बचता वह घोड़े को अर्पण हो जाता। वह घोड़ा बड़ा सुंदर था, बड़ा बलवान, उसके जोड़ का घोड़ा सारे इलाके में न था। बाबा भारती उसे सुल्तान कहकर पुकारते, अपने हाथ से खरहरा करते, मतलब एक तरह से कंघी करना होता है, खरहरा करना, खुद दाना खिलाते और देख देख कर प्रसन्न होते थे। ठीक है बच्चों, उन्होंने रुपया, माल, असबाब, जमीन आदि अपना सब कुछ छोड़ दिया था। यहाँ तक कि उन्हें नगर के जीवन से भी घृणा थी। किनको? बाबा भारती को। अब गांव के बाहर एक छोटे से मंदिर में रहते और भगवान का भजन करते थे। मैं सुल्तान के बिना नहीं रह सकूंगा, उन्हें ऐसी भ्रांति सी हो गई थी, यानी भ्रम हो गया था। वह उसकी चाल पर लट्टू थे। कहते लट्टू थे यानी उनका मन मस्तिष्क जो है उसी घोड़े के इर्द गिर्द घूमता रहता था। ऐसा चलता है जैसे मोर घटा को देखकर नाच रहा हो। घटा यानी कि बादल। जब तक संध्या समय सुल्तान पर चढ़कर आठ दस मील का चक्कर न लगा लेते उन्हें चैन न आता। किन्हें चैन न आता? बाबा भारती को चैन न आता। आगे है बच्चों, खड़क सिंह उस इलाके का कुख्यात डाकू था। लोग उसका नाम सुनकर कांपते थे। होते होते सुल्तान की कीर्ति उसके कानों तक भी पहुंची। बच्चों, सुल्तान की कीर्ति क्यों पहुंची डाकू तक? क्योंकि डाकुओं को विशेष करके घोड़ों की जरूरत होती है। उसका हृदय उसे देखने के लिए अधीर हो उठा। वह एक दिन दोपहर के समय बाबा भारती के पास पहुंचा और नमस्कार करके बैठ गया। बाबा भारती ने पूछा, खड़क सिंह क्या हाल है? खड़क सिंह ने सिर झुकाकर उत्तर दिया, आपकी दया है। कहो, इधर कैसे आ गए? सुल्तान की चाह खींच ली। विचित्र जानवर है, देखोगे तो प्रसन्न हो जाओगे।
तब डाकू कहता है, मैंने भी बड़ी प्रशंसा सुनी है, उसकी चाल तुम्हारा मन मोह लेगी। तो डाकू कहता है, कहते हैं देखने में भी बड़ा सुंदर है। तो बाबा भारती कहते हैं, क्या कहना, जो उसे एक बार देख लेता है उस उसके हृदय पर उसकी छवि अंकित हो जाती है, यानी कि तस्वीर अंकित हो जाती है। डाकू कहता है, बहुत दिनों से अभिलाषा थी, आज उपस्थित हो सका हूँ। तो सच पूछिए तो डाकू खड़क सिंह बहुत बेसब्र था उस घोड़े को लेने के लिए। ठीक है बच्चों, बाबा भारती और खड़क सिंह अस्तबल में पहुँचे, यानी जहाँ घोड़ों को रखा जाता है वहीं पे। बाबा ने घोड़ा दिखाया घमंड से, खड़क सिंह ने घोड़ा देखा आश्चर्य से। उसने सहस्रों घोड़े देखे थे, परंतु ऐसा बांका घोड़ा उसकी आंखों से कभी न गुजरा था। सोचने लगा, भाग्य की बात है, ऐसा घोड़ा खड़क सिंह के पास होना चाहिए था। इस साधु को ऐसी चीज़ों से क्या लाभ। ऐसा कौन सोच रहा था? ऐसा खड़क सिंह सोच रहा था। कुछ देर तक आश्चर्य से चुपचाप खड़ा रहा। इसके पश्चात उसके हृदय में हलचल होने लगी। बालकों किसी अधीरता से बोला, यानी अधीर होके बोला, परंतु बाबा जी इसकी चाल न देखी तो क्या, यानी कि ये चलता कैसे है वो तो देखना होगा। बाबा जी भी मनुष्य ही थे। अपनी वस्तु की प्रशंसा दूसरे के मुख से सुनने के लिए उनका हृदय अधीर हो गया। घोड़े को खोलकर बाहर ले गए। घोड़ा वायु वेग यानी कि हवा की तेजी से उड़ने लगा। उसकी चाल देखकर खड़क सिंह के हृदय पर सांप लौट गया। वह डाकू था, जो वस्तु उसे पसंद आ जाए उस पर वह अपना अधिकार समझता था। उसके पास बाहुबल था, यानी कि उसके पास शक्ति थी और आदमी थे। कहने का मतलब जब वो डाकू था तो उसके साथी भी होंगे। जाते जाते उसने कहा, बाबा जी मैं यह घोड़ा आपके पास न रहने दूंगा। ओ, यानी एक तरह से वो धमकी देके चला गया कि मैं जब भी मौका लगेगा इसे ले जाऊंगा। बाबा भारती डर गए। अब उन्हें रात को नींद न आती। सारी रात अस्तबल की रखवाली में कटने लगी। प्रतिक्षण खड़क सिंह का भय लगा रहता, परंतु कई मास बीत गए, वह न आया। यहाँ तक कि बाबा भारती कुछ असावधान हो गए और इस भय को स्वप्न के भय की नाई मिथ्या समझने लगे। यानी कि जैसे कि कोई सपने में ऐसा डाकू खड़क सिंह ने कहा हो, ऐसा प्रतीत होने लगा। और चूंकि कई महीने बीत गए थे तो उनको लगा कि शायद वो भूल भी गया होगा। संध्या का समय था। बाबा भारती सुल्तान की पीठ पर सवार होकर घूमने जा रहे थे। इस समय उनकी आंखों में चमक थी, मुख पर प्रसन्नता। कभी घोड़े के शरीर को देखते, कभी उसके रंग को, और मन में फूले न समाते थे। कौन? बाबा भारती।
सहसा एक ओर से आवाज आई, ओ बाबा, इस कंगले की सुनते जाना। आवाज में करुणा थी, माने वो व्यक्ति जो है वो थोड़ा कराह के ऐसा बोला, ओ बाबा, इस कंगले की सुनते जाना। बाबा ने घोड़े को रोक लिया। देखा एक अपाहिज, यानी कि वो ऐसा व्यक्ति है जिसके अंग सही सलामत नहीं है, वो अपाहिज है, वृक्ष की छाया में पड़ा कराह रहा है। बोले, क्यों, तुम्हें क्या कष्ट है? ऐसा किसने पूछा? बाबा भारती ने। अपाहिज ने हाथ जोड़कर कहा, बाबा मैं दुखिया हूँ, मुझ पर दया करो। रामा वाला यहाँ से तीन मील है, मुझे वहाँ जाना है, घोड़े पर चढ़ा लो, परमात्मा भला करेगा। तो बच्चों, हमारे भारतीय संस्कार में तो ये चीज़ है कि हम लोग दीन दुखियों गरीबों की सेवा ज़रूर करते हैं। और यहाँ तो बाबा भारती तो संत ही हैं और एक तरह से साधु संत जो होते हैं वो भलाई के काम से ही जुड़े होते हैं। तो पूछते हैं, वहाँ तुम्हारा कौन है? तो वह कहता है, वो दुखियारा व्यक्ति, दुर्गा दत्त वैद्य का नाम सुना होगा, उनका सौतेला भाई हूँ। अच्छा। बाबा भारती ने घोड़े से उतरकर अपाहिज को घोड़े पर सवार किया और स्वयं उसकी लगाम पकड़कर धीरे धीरे चलने लगा। यहाँ तक समझे होंगे बच्चों। आगे है, सहसा उन्हें एक झटका सा लगा और लगाम हाथ से छूट गई। उनके आश्चर्य का ठिकाना ना रहा जब उन्होंने देखा कि अपाहिज घोड़े की पीठ पर तन कर बैठा है, यानी कि उनके साथ धोखा हो गया, और घोड़े को दौड़ाए लिए जा रहा है। उनके मुख से भय, विस्मय और निराशा से मिली हुई चीख निकल गई। वह अपाहिज डाकू खड़क सिंह था। समझे बच्चों? बाबा भारती कुछ देर तक तो चुप रहे और इसके पश्चात कुछ निश्चय कर पूरे बल से चिल्लाकर बोले, जरा ठहर जाओ। खड़क सिंह ने आवाज़ सुनकर घोड़ा रोक लिया और उसकी गर्दन पर प्यार से हाथ फेरते हुए कहा, बाबा जी, यह घोड़ा अब न दूंगा। यानी कि धोखे से उस घोड़े को ले लिया। समझ गए हैं बच्चों? फिर आगे क्या होता है? परंतु एक बात सुनते जाओ।
खड़क सिंह ठहर गया। बाबा भारती ने निकट जाकर उसकी ओर ऐसी आँखों से देखा जैसे बकरा कसाई की ओर देखता है। फिर कहा, यह घोड़ा तुम्हारा हो चुका है, मैं तुमसे इसे वापस करने के लिए ना कहूँगा, परंतु खड़क सिंह केवल एक प्रार्थना करता हूँ, उसे स्वीकार, अस्वीकार न करना, नहीं तो मेरा दिल टूट जाएगा। ठीक है? बाबा जी आज्ञा दीजिए, मैं आपका दास हूँ, केवल यह घोड़ा ना दूँगा। मतलब वो घोड़ा नहीं देना चाहता है। तो बाबा क्या कहते हैं, अब घोड़े का नाम ना लो, मैं तुमसे उसके विषय में कुछ ना कहूँगा। मेरी प्रार्थना केवल यह है कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना। कहने का मतलब कि तुम मुझे बेवकूफ़ बनाकर, एक अपाहिज बनकर, एक अपाहिज बनकर तुमने छल से इस घोड़े को जो मुझसे लिया है, ये बात तुम किसी से न कहना। खड़क सिंह का मुंह आश्चर्य से खुला रह गया। उसका विचार था कि उस घोड़े को लेकर यहाँ से भागना पड़ेगा, परंतु बाबा भारती ने उससे कहा कि इस घटना को किसी के सामने प्रकट ना करना, इससे क्या प्रयोजन सिद्ध हो सकता है। खड़क सिंह ने बहुत सोचा, बहुत सिर मारा, परंतु कुछ समझ न सका। हार कर उसने अपनी आंखें बाबा भारती के मुख पर गड़ा दी और पूछा, बाबा जी इसमें आपको क्या डर है? सुनकर बाबा भारती ने उत्तर दिया, लोगों को अगर इस घटना का पता लग गया तो वे किसी दीन दुखी पर विश्वास न करेंगे। यानी सड़क किनारे कोई अपाहिज व्यक्ति, कोई दुखी व्यक्ति कोई सहयोग मांगेगा तो लोग सहयोग नहीं देंगे। यह कहते कहते उन्होंने सुल्तान की ओर इस तरह मुंह मोड़ लिया जैसे उनका उससे कभी कोई संबंध ही न रहा हो। कथा अच्छी लग रही होगी बच्चों। बाबा भारती चले गए, परंतु उनके शब्द खड़क सिंह के कानों में उसी प्रकार गूंज रहे थे। सोचता था कैसे ऊंचे विचार हैं, कैसा पवित्र भाव है। उन्हें इस घोड़े से प्रेम था। इसे देखकर उनका मुख फूल की नाई खिल जाता था। कहते थे, इसके बिना न रह सकूंगा। इसकी रखवाली में वह कई रात सोए नहीं, भजन भक्ति न कर रखवाली करते रहे, परंतु आज उनके मुख पर दुख की रेखा तक दिखाई न पड़ती थी। उन्हें केवल यह ख्याल था कि कहीं लोग दीन दुखियों पर विश्वास करना न छोड़ दें। ऐसा मनुष्य मनुष्य नहीं देवता है। तो कहानी जरूर अच्छी लग रही होगी बच्चों। आगे है, रात्रि के अंधकार में खड़क सिंह बाबा भारती के मंदिर में पहुंचा। चारों ओर सन्नाटा था।
चारों ओर सन्नाटा था। आकाश में तारे टिमटिमा रहे थे। थोड़ी दूर पर गांवों के कुत्ते भौंक रहे थे। मंदिर के अंदर कोई शब्द सुनाई न देता था। खड़क सिंह सुल्तान की बाग पकड़े हुए था। वह धीरे धीरे अस्तबल के फाटक पर पहुँचा। फाटक खुला पड़ा था। किसी समय वहाँ बाबा भारती स्वयं लाठी लेकर पहरा देते थे। लाठी यानी कि बड़ा डंडा। परंतु आज उन्हें किसी चोरी, किसी डाके का भय ना था। खड़क सिंह ने आगे बढ़कर सुल्तान को उसके स्थान पर बाँध दिया, यानी कि वो रात के समय लौटाने आ गया और बाहर निकलकर सावधानी से फाटक बंद कर दिया। इस समय उसकी आँखों में नेकी के आँसू थे। किसके? डाकू खड़क सिंह के। यानी कि बाबा भारती ने जो कहा, उस बात को, उस बात का काफ़ी असर हुआ डाकू खड़क सिंह पर। रात्रि का तीसरा पहर बीत चुका था। चौथा पहर आरंभ होते ही बाबा भारती ने अपनी कुटिया से बाहर निकल ठंडे जल से स्नान किया। उसके पश्चात इस प्रकार जैसे कोई स्वप्न में चल रहा हो, उनके पाँव अस्तबल की ओर बढ़े, परंतु फाटक पर पहुंचकर उनको अपनी भूल प्रतीत हुई। साथ ही घोर निराशा ने पाँवों को मन मन भर भारी बना दिया। वह वहीं रुक गए। घोड़े ने अपने स्वामी के पाँवों की चाप को पहचान लिया और ज़ोर से ही नहनाया। घोड़ा तो पहुँच चुका था बच्चों वहाँ तक। अब बाबा भारती आश्चर्य और प्रसन्नता से दौड़ते हुए अंदर घुसे और अपने प्यारे घोड़े के गले में लिपट कर इस प्रकार रोने लगे, मानो कोई पिता बहुत दिन के बिछड़े हुए पुत्र से मिल रहा हो। बार बार उसकी पीठ पर हाथ फेरते, बार बार उसके मुँह पर थपकियाँ देते। फिर वह संतोष से बोले, यानी कि संतुष्टि से बोले, अब कोई गरीबों की सहायता से मुँह न मोड़ेगा। तो बच्चों, कहानी निश्चय ही आपको अच्छी लगी होगी। थोड़ी देर बाद जब अस्तबल से बाहर निकले तो उनकी आँखों से आँसू बह रहे थे। ये आँसू उसी भूमि पर, ठीक उसी जगह पर गिर रहे थे जहाँ बाहर निकलने के बाद खड़क सिंह खड़ा होकर रोया था। दोनों के आंसुओं का उसी भूमि की मिट्टी पर परस्पर मिलाप हो गया। तो बच्चों, ये कहानी भलाई की बुराई पर जीत की कहानी है। एक बुरे आदमी के हृदय में भी अच्छी आत्मा निवास करती है, जो प्रेरणा पाकर हृदय परिवर्तन कर देती है। और बाबा भारती के द्वारा जो कहे गए शब्द थे, उससे खड़क सिंह की जो आत्मा जो है आंदोलित हो जाती है, उसका मन परिवर्तित हो जाता है और बाबा भारती जो हैं वो हार कर भी जीत जाते हैं और डाकू खड़क सिंह जीत कर भी हार जाता है। तो इस कहानी का शीर्षक हार की जीत बहुत ही सही शीर्षक है और निश्चय ही इस कथा से आप, आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो अगले वीडियो के माध्यम से बच्चों मैं इस कहानी का प्रश्न उत्तर आपको कराने का प्रयास करूंगा। इस एक ही वीडियो के माध्यम से मैंने पूरी कहानी को बताने का प्रयास किया है। कहानी थोड़ी वीडियो लंबी हो गई है, इसके लिए आप कोशिश कीजिएगा पूरा उसे इसे देखने के लिए और पाठ्य पुस्तक को आप दो तीन बार इस कहानी को ज़रूर पढ़ जाएं। ठीक है बच्चों, धन्यवाद बच्चों।